मैं जानता हूँ तुम्हें बॉक्सिंग से नफरत और मुझे तुमसे भी ज्यादा है सच है लेकिन एक और कड़वा सच्चा और पता है वो क्या है उनके जैसा सच्चा और इमानदार आदमी मैंने आज तक नहीं देखा तुम्हें लगता होगा कि उसके इरादे तुम्हारे लिए ठीक नहीं है लेकिन अगर उसे लड़की ही चाहिए होती तो उसने जितना तुम दोनों पर अब तक खर्च किया है उसमें उसे एक से बढ़कर एक लड़का मिल जाती है मुझे एक बात समझ में नहीं आती है असोसियेशन क्या एक भी रूपया अपनी जेब से खाने और एक्विपमेंट के लिए नहीं दे रही है उसके अकाउंट में जितने भी रूपय थे उसने सब लगा दिये हमें तुम में बस एक भाजी वाली दिखती थी लेकिन उसे देखो उसने तुमारे अंदर एक टैलेंट पहचाना और उस टैलेंट पर विश्वास भी किया है ये मौका हाथ से मत जाने दो कि नाता है झॉह, जज झॉह पिएा हुई। झॉह, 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 झॉह! झॉह, झॉह! झॉह मुझे तुझे चूने में कोई तिर्चस भी नहीं है अच्छा अच्छा जैसे कि दुनिया के साधी लड़के तुझे चूना चाहती है सर एक सवाल पुछाएं आपसे आपकी प्रेणा कौन है महमद अली या टाइसन जंगिस खान ओ पाकिस्तानी बॉकसर हेवी वेट ओ भाई सुन हर खान पाकिस्तानी नहीं होता वो मंगोलिया का राजा था जंगिस खान मंगोलियन था बिल्कुल बाउना था लेकिन उसका जजबा शेयर का था पुरे इश्या को उसने चुटकियों में जीत लिया लेकिन योरोप को जीतने में तकलीफ हुई उनके सारे सैने जंगिस खान से दुगने लंबे थे हथियारों से लेस उनसे लड़ना लगभग नामुमकिन साथ लेकिन जंगिस खान एक बात जानता था जंग को जीतने के लिए या तो शत्रू के हथियार तबाह करो या फिर अपने हथियार मजबूत करने बंदे ने दोनों काम कर लिया उसने का ऐसी तरकीब निकाली जिससे शत्रू के हथियार नस्ट किये जा सके वो डर का नाटक करते हुए उनसे लड़ रहा था वो डर के गोड़े पर भागा और अचानक मुड़ा और अच्छे से एंगल जमाया और मानों की वर्षा कर दुश्मन चारों खाने च्छे थोगे क्या स्ट्राटेजी थी अगर हम दुश्मनों का अथियार नस्ट क जो मैं वापस हिसार जाण वोल्ल कुप के लिए प्लेयर अपने साघ भी जा दौत अ वर्ल्ट कुप के लिएख ब् ART ए। छीम्री कै ब्रॉत खाने कि है खार निलियार्त फिर्स्स राउंड, बॉक्स स्टॉप, स्टॉप तो तो कॉर्नर और इसके साथ ब्लू को पॉइंट्स दिये गए है, विजिता है ब्लू है, ब्लू रॉंग जट्च्छा मात्त्र लग्ष्ट्व, रॉंग ज़ार मात्त्र बॉप घ्स्ट्थ, घ्सू राउंड बॉक्स अँट्थ, राइट्थ, वार्करो रेटेख़। राइटेव, राइटेव राइटेब। है व्या नह कहो है ए यह क्यूह सबस्ट बहुद में अरल यह हो कुम्स्क बाइक kamu बहुे है यह आऑन यह तुम यहां क्या कर रही है यह फिशकरी है मैंने आपके लिए बनाई थैंक यू मैं कैसी लग रही हूँ अपने ट्रैक्स पहनो और रिंग में पांच मिट में पहुँचाओ क्यों मैं सुंदर नहीं लग रही नहीं बिल्कुल नहीं जब तुम पसीने से लटपत होके रिंग में लड़ती हो ना तब ही तुम मुझे दुनिया की सबसे खुबसूरत लड़की लगती हो चला आप कम आप कम आप कम आप क्वास मत करो मुझे बता है तुम भी मुझे पसंद करते हो आइ लव यू गुरू क्या का आइ लव यू तुम्हें क्या लगता है एक स्टूडेंट से मैं यह सब पहली बार सुन रहा हूं क्या यह सब हॉर्मनल चिंजेस के वैसे होता रहता आप चलो तुमी तो हमेशा कहते हो कि मैं वाकिस सबसे अलग हूँ ए गुरू रश्मी अपने जजबात काबू में रखो मैं तुम्हारे बाप की उमर का हूँ मुझे फर्क नहीं पड़ता मैं बाप की उमर के बहुत लोगों को जानती हूँ मार जाओंगी हाँ हे यह तुम बिना बात के तब से मुस्कुरा क्यों रही हो क्या बात है क्यों क्या हो गया लगी तो नहीं संभाल यार देखकर नहीं कह सकती थी थांसे थांसे चलिए थांसे रुप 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 ब्लू में हे रश्मी और रेड में हे विक्षा फर्स्त राउंड वॉक्स रुप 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 तरन तरन रुप भॉप रुप यू अधर रुप रुप वहां से जब दो अच्छान। एच इपके अच्छान। ऑच में तो है तू ? जबान। रिफेंड कर, रिफेंड कर उसे ! एच्छान। प्रॉप दो खॉर्ण। कि विजेता है रेड में आरूशी कि कि कसम खा के कहते हैं गुरू रेड मेरे बात का विश्वास करो तो और उसे चोड़ दीजिये गुरू ऐसे कुट्टे को भी जब रोटी खिला तो वो तुम हिलाते हुए वफादानी अचार किया है तुम लड़कियों की प्रप्रॉब्लेम क्या है और चांस नहीं मिलता है तो रोती हो और चांस मिल जाए मौपत के चक्कर चला दियो मुझे लेगा तुम बॉक्सिंग चैंपियन भरोगी अपने आपको तुम में देखता था बिल्कुल खलत था मैं शरम आती है मुझे अपने आपका जाओ यहां से निकलो जिस कबार से उठकर आई थी बहीं जाकर सड़ो जई बने रवा कि裡面 रफ़ जाकर से खुर। जाओ यहां से यहां से इफड़ो आपका जाओ यहां से घच जावसिन देखता अइफ grac तुम और गांलो अपका और किसे बेवां से पी pursाव मैं जाओ यहां Sun ऐग यहां से अुम जाओ यहें गोटू है जिन्ता मत करो बेटी कम से कम उपर वाली के द्यासे लग्स जीत तो गई है वह भूत हो गई है और भूत को किसी से प्यार होता है क्या है हाँ भावना सिफ तुम में है प्यार तो उसे अपने फैन से है तुमने उसे दोका दिया तुमसे क्या हाग प्यार करेगी याद है ना उस कोश्ट ने मुझे तीन हजार रुपए महीना देने का वादा किया यह सब कुछ मैंने तुम लोगों से प्यार की वज़े से मंजूर क किया वरना मुझे कोई पीने का शौक नहीं है इस लड़की ने सब कबढ़ा कर दिया अरे चुप बखवास बंद करो अपना यह सब कुछ तुम्हारी वज़े से हुआ है ना मैं तुमसे शादी करता और ना यह सब होता बिकार अदमी कुछ में बोलता है तो सच्चा ही मेरी लिए रुखचा मैं और बरदाश्ट नहीं कर सकती में जा रहा हूं जाने दो जाने दो जानता हूं तो ड्रामा है जानो ठंकी रुखचा बेटी की करूं तो हम मुझें का या कि अ कि प्ली तो में तुमसे का मुझे की चीलाशाते का डिलाशाधे प्ली रिप्ली व्यूश्ट हिस email झाल झाल मेरी बाप ध्यान से सुनो कल्चुरल टॉर्नमेंट के लिए रश्मी को मेरे पास दिल्ली भेजो कहना की देव ने माउका दिया है ओके ओके जरूर सर मैं रश्मी के नाम अभी लिस्ट में लिख देता हूँ ओके सर, थैंकिज सर लगता है भाजी वाली को असली खरीदान मिली गया रश्मी रश्मी तुम्हे असोसियेशन में जगे मिल गई है और तुम दिल्ली जा रही हो वहाँ तुम कल्चरल समिनाक में फाइट करने वाली हो देख क्या रही हो पता है नाशनल कोच देव कत्रे ने तुम्हारा नाम रेकमेंड किया है हमारी रश्मियत चैंपियन बनेगी चैंपियन तुम आदी की स्टुडेंट हो ना तुम्हारे और तुम्हारी बॉक्सिंग के बारे में उसने बहुत कुछ बताया है रश्यन बॉक्सर नाटालिया के साथ फाइट करोगी किसी को भी आसे इंटरनाशनल लेवल पर खेलने का मांका नहीं मिलता किसमत वालों को ही मिलता है और तुम बहुत किसमत वाली हो कमान अडप सर वो रश्यन फाइटर तो हेविवेट कैटेगरी से है और रश्मी लाइट वेट से है यह कैसे है सर क्या तुमने उननी सो असी के इशन गेम में गोल्ड मेडल जीता था उननी सो छेयासी में द्रोनाचारे अवार्ड जीता था इंडियन विमेन बॉक्सिंग टीम के हेड कोच तुम हो या मैं तुमने जिन्दकी में आज तक पाया ही क्या है हेविवेट कैटेगरी में तुम लड़ सकती हो या नहीं बोलो हाँ कहा ना लिखके दूँ गड़ ऐसा ही गुस्सा होना चाहिए एक बॉक्सा में